हिलो फ्रेंज मेरे यूब्टु चैनल इंप्रोफियोर नॉलेज में आप सभी का श्वागत है फ्रेंज आज में बहुत ही बेसिक रेश्पी लेकर आए हूं जिसे हम दम आलू बोलते हैं ये आलू दम पूरी के साथ खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है तो फ्रेंज हम में बनाके पूरी आलू दम खा सकते हैं ये तो हर घर में बनता है लेकिन थोड़ी से आप शावधाने बढ़ते हैं तो ये बहुत ही टेस्टी सब्दी तयार होता है बच्चे वड़े सभी पसंद करते हैं जैसे की फोरन को रोष्ट करना मर्शाले की प्रिपेशन ये कश्री को आप ही ट्राइब की जिए और मेरे चैनल को लाइक कीजिए शब्सक्राइब कीजिए शेयर कीजिए और कमेंट करना मत बुली जिससे की हमें पता सल सके कि मेरी रेश्वी आपको कैसी लग रही है तो चलिए हम इसे बनाना शुरू करते हैं पूरी वाले आप दम क करींगे तो इसे हम एक दम राइ रोस्ट करेंगे यानि इसकी नन को हम दूर करेंगे अध्य हम उतमे एक चम्माच जीरा डालेंगे जीरा को भी हम भूब कर हम लिए तो इसे हमें इसकी प्रोपोल कुछ मीनत के लिए धनिया और जीरा को ट्राइरोष्ट कर लिया है इसमें से अच्छी सी कुस्पू आने लगे है अब हमें इसे एक बॉल में निकाल लेना है हमने धनिया जीरा को एक बॉल में निकाल लिया है अब अपनी कडाही गड़न ही है इसमें हम डालेंगे फोरन तो यहां पे हम फोरन में जीरा, मेथी, शौफ, क्लॉजी, आजवाई, लॉग, यानि कि पच फोरन हम इसमें यूज करेंगे और इसे भी ड्राइरोष्ट करेंग एकदम श्लो फ्लेम में हलवाई लू यही करते हैं पहले शुखी मसाले को ड्राइरोष्ट करके और उसका देल बाहर आने देती हैं फिर तेल डालते हैं तो तेल में अज़्खे से आरोमा आजाता है अपना फोरन का ध्यान रहे फ्लेम को बिल्कुल श्लो करके हम यह सब प फोरन को हमने अज़्खे से भूल लिया है तो शुखा होना है आप देख सकते हैं इससे फुस्वू आने लगी है अब हम इस एश्टेट पे तेल डालेंगे तो यहां पे हम एक बड़ा चमच तेल डालेंगे तो यही एक दो टीफ से अपना हलवाई वाला आलू दम बनाने का अब हम तेल को गड़म होने देंगे और फोरन को हलकाशा पगने देंगे आप देख से प्टे हैं तेल में अपना अच्छे से भून चुका है कितनी अच्छी खुश्पू आ रही है अब हम इस एश्टेज पे अपना प्याज डालेंगे तो हम प्याज को यहां पे ग्रे और यह और चुकरे से हमने घ्रेग कर दिया है कि अपनी दम, आलो में अच्लील हल्की से प्याज की क्रंच लखन रहनी चयाए और घ्रेवी भी एकदम बढ़िया बढ़नी चाहिए तो हम प्याज को मेडियम ख्रेम पे चार से पांस मिनट तक भूनेंगे यानि कि इसका कलर चेंट होने तक भूनेंगे कि आज को हमने 3-4 मिनट तक भूना है आप देख सकते हैं कि आज अपना गल चुका है अब हम यहां पे डालेंगे औरक मिल्च को भी चाहए चीडा लगा लिया है एक पींच अदरक के टुक्रे को हमने ग्रेटर से क्या आए क्योंकि हमें दम में सभी मशाले का टेश्ट आना चाहिए तो हमने उसे पेश्टे नहीं बनाया क्रेटर से ब्रेट किया है आप साहे तो दरदा कूट के भी डाल सकते हैं और एक मीनर तक हम प्याद के सांथ अद्रक को भी अच्छे से भूल लिया अब हम यहां पर टमाटर ड आप साहे तो बाड़ी काट सकते हैं देकिन बाड़ी भी शा हुआ तो दिया हुआ तो दिया हुआ तो दिया रोश्ट करके रखा था उसे एक मशाला कूटने वाला में पूट लेंगे तो हम उसमें अब डाल देंगे के थोड़ा ठंडा गए तो अच्छे से पूट भी जाएगा और भीरे-भीरे हम उसे धरड़ा कूट लेंगे तो यह दम आलो में ऐसे ही धनिया जीरा रोष्ट करके उसे ठंठा रटके कूटके डालते हैं खुट ही बढ़ी अश्वाद आता है अब इसे हम एक बोल में निकाल लेंगे और बाकी के मशाला हम उसमें एड कर लेंगे तो यहां पे हम दो चमच लाल मिर्च पॉडर डालेंगे एक चमच हर्दी पॉडर डालेंगे एक चमच हम गड़म मशाला डालेंगे अब हम सभी मशाले को मिक्स कर लेंगे यह अपना पूरी वाला डम अलुपिडी मशाला हमें तैयार कर लिया तो चलिए हम गयस के तरफ चलते हैं और देख सकते हैं अपना प्याल टमाटर दल चुका है अब हम इस एक से पर नमक डालेंगे तो हम स्वास के अब यहाँ पे नमक डालेंगे नमक डालने से प्याज और टमाटर और फोड़ अगल जाएगा हम दो मिनट तक यसे नमक डालेंगे तो रबाद दख्णीने- द।ध सत्त करेंшей, शूँचरः अम्हें भी पिश को रेने हैं अब हम इसमें dry TP डालेंगे जिसे हमने रुश्ट करके लिखुटा धा और मिक्स किया था तो हम अज़्टे से typing डाल देंगे मशाला को ही हम एक मिनट तक भून लेंगे क्योंकि अपना धनिया जो है वो तो भूना हुआ है जीडा भी भूना हुआ है तो हम हल्दी को थोड़ा सा भून के पका लेंगे आप देखिए कि इतना अच्छा अपना भूवाई एस्टाइल दम आलो की ग्रेवी बन रही है यही सब खास रीजन है कि हल्वाई वाला दम आलो इतना टेश्टी होता है जो कि पूरी के साथ खाने में मज़ा आ जाता है अब देख सकते हैं अपना मशाला अच्छी से भून चुका है कराही में तेल छोड़ दिया है अब हम इस एश्टेट पे अपना आलो डालेंगी तो यहां पे हमने चार आलो को वायल करके पील कर लिया है अब हम इसे एक फोग की मदद से तोड़ेंगे क्योंकि हमें आलो को काटना नष्य है बड़े-बड़े पीसे में इसे तोड लेना है तो आपको जिससे सुजबधा लगे उससे आप से भी तोड़ सकते हैं या फोग से भी तोड़ सकतें ₩ आलो को हमने बड़े बड़े नूड़े में तोड़ लिया है इसमें जो बारिक पेश जैसा हुआ है वही तो ग्रेवी में दल के बहुत अच्छा स्वाद आता है अब हम इते मसाला में निक्स कर लेंगे जो बड़ा भी है उसे हम इस पेश ब्लास से तोड़ सकते हैं इसका मसाले के साथ अच्छी से भून लिया है क्या शुंदर लग रहा है देखने में खाने में तो इसका डिष्ट आप खाएंगे तो ही पता सलेगा अब यहां पे हम पानी डालेंगी तो यहां पे हम एक लास पानी डाल सकते हैं आप अपनी डेवी के दुशार ढाली किसी को गाढ़ा पसंद होता है तो आपड़ पानी डालेंगी तो आधा गलास हम ऑठ पानी बोलती है === आप देख सकते हैं कितना बढ़िया है अपना आलू जम दीख रहा है हमने मसाला को मीक्स कर लिया और इसे इसे कभर करके और डेट से दो मिनट तक देशने पर उबाल लेंगे दो मिनट हो चुका है हम कभर कटा ले रहे हैं अब देख सकते हैं कडाही के ऊपर तेल छोड़ दिया है अच्छे से उबाल आने के बाद दम आलू में ऐसे ही होता है अब हम एक पर मिक्स कर लेंगे और यहां पे हम खोड़ा सा कस्तूरी मीठी जालेंगी इससे सब्दी का टे अब हम मिक्स करके और इससे कफर करके दो मिनट तक छोड़ देंगे फिर आपको शर्ब करके दिखाएंगे कर दो मिनट हो चुका है चलिए हम सब्दी की प्लेटिंग कर लेते हैं आप देख सकते हैं कितनी बढ़ियां कलर आई है अपनी दमालकी क्यों तो चलिए हम गर्मा गर्ब सब्दी सब्द कर लेते हैं आप देख सकते हैं कितनी बढ़ियां सब्दी की ग्रेटि तयार हुई है ऐसी ही ग्रेटि हमें चाहिए होती है पूरी के साथ खाने के लिए तो फ्रेंस आपने देख लिया दम आलू बनाना कितना आसान है इस इसे हमने बहुत ही आसानी से घड़ पे तयार किया इसका श्वात का जोड नहीं है इसे आप कभी भी बना सकते हैं कोई भी पार्टी हो या गेश्ट आएं या आप अपने बज्चों की लिए लंज डिनर में इसे आप पूरी पराठे के साथ खा सकते हैं तो फ्रिंड्स आप